कक्षा सप्तम के सभी विद्यार्थियों का ऑनलाइन हिंदी पठन कार्यक्रम में स्वागत है। पिछले दिनों हमने हिंदी व्याकरण में शब्द विचार पढ़ा। आज हम उपसर्ग और प्रत्यय के विषय में पढ़ेंगे। आप इसे अपनी कॉपी में नोट अवश्य करें। पहला उपसर्ग की परिभाषा। उपसर्ग उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले जुड़कर शब्द का अन्य विशेष अर्थ प्रकट करता है। जैसे अन उपसर्ग है, इसे हम बन शब्द के पहले जोड़ते हैं तो नया शब्द बनता है अन बन, अर्थात जिसका अर्थ है मनमुटाव। हिंदी भाषा में तीन प्रकार के उपसर्गों का प्रयोग होता है। उसमें पहला है जैसे संस्कृत के उपसर्ग, जैसे उपसर्ग प्र, जिसका अर्थ है अधिक, और इससे नए शब्द बनते हैं प्रसन्न, प्रताप, प्रबल। दूसरा है दुर, जिसका अर्थ है बुरा, और इससे नए शब्द बनते हैं दुर्बल, दुर्जन, दुर्दिन। तीसरा है परा, इसका अर्थ है पीछे, और इससे नए शब्द बनाते हैं तो पराजय, पराक्रम, परामर्श। इसी तरह अप उपसर्ग से, जिसका अर्थ है हीनता, अपमान, अपयश, अपहरण। अगला है अनु उपसर्ग, जिसका अर्थ है बाद में। इससे नए शब्द बनते हैं अनुशासन, अनुकरण, अनुज। अब है हिंदी के उपसर्ग। हिंदी के उपसर्गों में अ या अन उपसर्ग का अर्थ है अभाव या निषेध, जिससे नए शब्द बनते हैं अचित, अनपढ़ आदि। उसी तरह क या कु, जिसका अर्थ है बुराई या नीचता, इससे हम कपोत, कुचाल आदि शब्द बनाते हैं। उसी तरह अध, जिसका अर्थ है आधा, और इससे भी नए शब्द बनते हैं आपको अधपका, अधमरा। अगला है औ, जिसका अर्थ है अनादर या निषेध, इससे अवगुण, अवनति जैसे शब्द बनते हैं। उसी तरह नी, जिसका अर्थ है निषेध, निडर, निकम्मा नए शब्द बनते हैं। अगला है भर, जिसका अर्थ है पूरा, भरपेट, भरपूर, तो इस तरह से ये नए शब्द बनते हैं। तीसरा है विदेशज उपसर्ग, अरबी फारसी के शब्द होते हैं जिसमें जैसे उपसर्ग है कम, जिसका अर्थ है अल्प या हीन, नए शब्द बनते हैं कमज़ोर, कमसिन इत्यादि। उसी तरह गैर उपसर्ग है, जिसका अर्थ है निषेध, गैर हाजिर, गैर कानूनी।
न उपसर्ग जिसका अर्थ है अभाव तो इसे हम नालायक, नापसंद भी बनाते हैं नए शब्द। उसी तरह बद, जिसका अर्थ है हीनता तो इससे हम बदबू, बदतमीज आदि शब्द बनाते हैं। अगला है बे, जिसका अर्थ है अभाव, बेईमान, बेवकूफ़, बेहोश। ला उपसर्ग के लगने से जिसका अर्थ है अभाव या के बिना। लापरवाह, लाजवाब, लावारिश। अब हम अगला देखते हैं प्रत्यय। सबसे पहले प्रत्यय की परिभाषा। प्रत्यय उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के अंत में या बाद में जुड़कर उस शब्द के अर्थ में बदलाव ला देते हैं। प्रत्यय शब्द के अंत में आता है। जैसे भला शब्द में आई प्रत्यय लगाकर हम भलाई शब्द बनाते हैं। प्रत्यय भी दो प्रकार के होते हैं। इसमें पहला कृत या कृदंत प्रत्यय और दूसरा है तद्धित प्रत्यय। तो सबसे पहले हम देखेंगे कृत या कृदंत प्रत्ययों को। तो क्रिया की मूल धातु के अंत में लगने वाले प्रत्ययों को कृत प्रत्यय कहते हैं और इनके मेल से बने शब्द को कृदंत कहते हैं। तो ये प्रत्यय क्रिया की मूल धातु को नया अर्थ देते हैं। जैसे यदि कह धातु में हम न प्रत्यय लगाते हैं तो नया शब्द बनता है कहना। उसी तरह पढ़ मूल धातु में यदि हम अप्रत्यय लगाते हैं तो हो जाता है पढ़ा। इसी तरह से कृदंत प्रत्यय को यदि हम क्रिया में लगाते हैं तो ये भाववाचक संज्ञा बन जाते हैं। जैसे अप्रत्यय यदि हम नाचना क्रिया के अंत में लगाते हैं तो वह नाच बन जाता है। उसी तरह खोजना क्रिया के अंत में अप्रत्यय के लगने से खोज हो जाता है। आई प्रत्यय के क्रिया के अंत में लगाने से जैसे चढ़ना में चढ़ा हो जाएगा, उसी तरह से लड़ना के अंत में आई प्रत्यय के लगने से लड़ाई हो जाएगा। उसी तरह आवट प्रत्यय के बनना क्रिया के पीछे लगने पर बनावट हो जाता है। उसी तरह सजना क्रिया के अंत में आवट प्रत्यय के लगने से सजावट हो जाता है।
उसी तरह से कृदंत प्रत्यय में जैसे आकू, ओड़ा, आऊ, एरा, अक्कड़ और वया, इन प्रत्ययों के लगने से क्रिया शब्द जो विशेषण बन जाते हैं। जैसे लड़ना क्रिया में आकू प्रत्यय के लड़, लगने से लड़ाकू हो जाता है। उसी तरह से भागना क्रिया के अंत में ओड़ा प्रत्यय के लगने से भगोड़ा हो जाता है। और देखना क्रिया के अंत में आऊ प्रत्यय के लगने से दिखाऊ हो जाता है, या बिकना क्रिया के अंत में आऊ प्रत्यय के लगने से बिकाऊ हो जाता है। उसी तरह से लूटना क्रिया के अंत में यदि हम एरा प्रत्यय लगाते हैं तो लुटेरा हो जाता है। और इसी तरह अक्कड़ जो है भूलना क्रिया के अंत में लगे तो भुलक्कड़ हो जाता है। और गाना क्रिया के अंत में यदि वया प्रत्यय लगता है तो गवैया हो जाता है। तो इस तरह ये जो है आपको कृदंत प्रत्यय के शब्द हो गए। अब हम दूसरा प्रकार देखते हैं प्रत्यय का, तद्धित प्रत्यय। तो तद्धित प्रत्यय में संज्ञा या विशेषण के अंत में लगने वाले प्रत्यय को तद्धित प्रत्यय कहते हैं और इनके मेल से बने शब्द को तद्धितांत कहते हैं। तो तद्धित प्रत्यय ये लगने पर यदि संज्ञा में लगाते हैं तो ये विशेषण बन जाते हैं। जैसे य प्रत्यय के लगने से ग्राम संज्ञा ग्राम्य विशेषण बन जाता है। उसी तरह मुख संज्ञा शब्द के पीछे इक प्रत्यय लगाया जाए तो वह मौखिक बन जाता है। उसी तरह पुष्प संज्ञा शब्द के पीछे इत प्रत्यय लगाया जाए तो वह पुष्पित हो जाता है। उसी तरह राष्ट्र शब्द के पीछे य प्रत्यय के लगने से राष्ट्रीय हो जाता है। इन प्रत्यय का यदि कुल संज्ञा के पीछे लगे तो कुलीन हो जाता है और दीर्घ ई प्रत्यय को यदि हम देश संज्ञा शब्द के पीछे लगाएँ तो देशी हो जाता है।